Hello my dear friends, you are most welcome in our video session and you people are watching itadda. आज का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है माय डियर फ्रेंड्स, जिसमें हम एक्टिव डायरेक्टरी के किसी नए प्रैक्टिकल को एक्सप्लोर करने वाले हैं। बाय द वे, इस पर्टिकुलर प्रैक्टिकल के अंतर्गत हम user logon and time policy के ऊपर डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को क्लाइंट बनाना और यूजर लॉगिन करना बताया था, और यूजर लॉगिन के टाइम पे छोटी सी प्रॉब्लम आ गई थी बेसिकली हाइपर वी में, और उस प्रॉब्लम को बेसिकली रिजॉल्व कर लिया है। तो मैं आपको इस वीडियो में वो भी एक्सप्लोर करके दिखाऊंगा कि वो प्रीवियस वीडियो में जो यूजर लॉगिन करते समय रिमोट डेस्कटॉप से रिलेटेड कुछ इश्यूज आ रहे थे, वो इश्यूज कैसे आप रिजॉल्व कर पाएंगे यदि आप हाइपर वी इस्तेमाल कर रहे हैं विंडोज इंटीग्रेशन फीचर्स को। तो, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये मेरा डोमेन कंट्रोलर है जो कि I T Adda dot net से बना हुआ है। आप इसकी प्रॉपर्टीज में वेरीफाई कर सकते हैं। और ये मेरी वर्चुअल मशीन है जो सर्वर टू के एट, सर्वर टू के, अ, नाइनटीन पे रनिंग है। और ये मशीन जो है वो ड-, मेरे इस डोमेन कंट्रोलर की क्लाइंट मशीन है। प्रीवियस वीडियो में मैंने ये सब कुछ डिस्कस किया था। और एक मैंने यहाँ पे यूजर भी बनाया है, मैं आपको यहाँ वेरीफाई करा दूं, D S A dot M S C. और यहाँ एक कमल कुमार नाम का एक यूजर है। इस यूजर को मैं, अ, प्रीवियस वीडियो में लॉगिन कराने की कोशिश कर रहा था, अ, क्लाइंट मशीन पे, बट लॉगिन होने में प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैं वो प्रॉब्लम सबसे पहले आपको दिखाता हूं कि प्रॉब्लम क्या आ रही थी। ये तो आपका हाइपर वी इनहैंस्ड मोड में चल रहा है। जैसे मैं अभी इस अपने हाइपर वी को इनहैंस्ड मोड में लॉगिन कर रहा हूं, आप देखना ध्यान से, ये इनहैंस्ड मोड है, मींस फुल स्क्रीन में मैंने इसको लॉगिन किया है। जब भी आप अपने हाइपर वी में इनहैंस्ड मोड में चलाओगे और किसी भी पर्टिकुलर डोमेन, अ, यूजर को आप लॉगिन कराने की कोशिश करेंगे तो आपके सामने प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम आएंगी, यूजर लॉगिन नहीं करेगा। मैं अभी कोशिश करता हूं लॉगिन कराने की। तो बेसिकली मैं अभी, अ, यहाँ पे सिस्टम को डिस्कनेक्ट करता हूं। यहाँ पे मैंने अभी डिस्कनेक्ट किया और मैं रिकनेक्ट करता हूं। रिकनेक्ट बेसिकली इनहैंस्ड मोड में, इनहैंस्ड मोड में मैं यहाँ पे यूजर लॉगिन कराता हूं जो कि के के नेम से है, और मैं यहाँ पे पासवर्ड फिल करता हूं। जैसे एंटर प्रेस करता हूं आप देख सकते हैं ये प्रॉब्लम प्रीवियस वीडियो में भी आ रही है और अभी भी आ रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश की है कि यही प्रॉब्लम आ रही थी। बेसिकली यहाँ पे ये रिमोट डेस्कटॉप सर्विस का मेंबर बनाने के लिए रिक्वेस्ट कर रहा है आपका यूजर, आपका, आपकी मशीन, बट एक्चुअल में ये कुछ प्रॉब्लम है नहीं। ठीक है, अब इसको रिजॉल्व कैसे करेंगे, आप यहाँ ओके प्रेस करिए। सबसे पहले आप अपने हाइपर वी को इनहैंस्ड मोड से हटा दीजिए। यहाँ पे इनहैंस सेशन आ रहा है, इनहैंस सेशन को आप अनचेक कर दीजिए। अनचेक करने के बाद आप अदर यूजर पे जाइए और सिंपली अपना वही सेम यूजर आप यहाँ टाइप करेंगे तो आप सिंपली लॉगिन कर पाएँगे। आप देख सकते हैं सेम यूजर है और मैं यहाँ अपने यूजर के अंतर्गत लॉगिन कर गया हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा जो यूजर है वो बेसिकली यहाँ पे वही यूजर है, सेम यूजर है जो कि लॉगिन नहीं हो रहा था वो लॉगिन हो रहा है। तो कहने का मतलब है कि जब भी आप किसी पर्टिकुलर डोमेन के यूजर को अपनी वर्चुअल मशीन पे लॉगिन कराएं, खास करके जब आप हाइपर वी की वर्चुअल मशीन यूज कर रहे हो, तो आपका ये जो स्क्रीन मोड है वो इनहैंस्ड मोड में नहीं होना चाहिए। तो ये तो प्रीवियस प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई कि हमारा जो यूजर लॉगिन नहीं कर रहा था वो कैसे लॉगिन करेगा। अब बात आती है टाइम पॉलिसी की। तो बेसिकली मैं अभी इसे अपने यूजर को लॉग आउट कर देता हूं और लॉग आउट करके मैं चलता हूं टाइम पॉलिसी की तरफ। तो टाइम पॉलिसी एक बहुत बड़ा factor my dear friends industry standard पे बहुत ही ज्यादा यूज में आने वाला प्रैक्टिकल है कि आप जितने भी डोमेन यूजर होते हैं सारे डोमेन यूजर का एक टाइम सेशन डिफाइन कर सकते हैं उनके बेसिकली लॉग इन टाइम के अकॉर्डिंग या फिर उनका जो भी शिफ्ट वाइज होता है उसके अकॉर्डिंग आप उनका लॉग इन टाइम डिफाइन कर सकते हैं। तो ये पर्टिकुलर प्रैक्टिकल थीम है my dear friends, user log on and time policy. तो किसी पर्टिकुलर यूजर के ऊपर यदि आप टाइम रिस्ट्रिक्शंस लगाना चाहते हैं कि आप इतने से इतने टाइम के बीच में ही लॉग इन कर पाएंगे और अन्य टाइम पे आप लॉग इन नहीं कर सकते, तो वो चीज कहां से डिफाइन होती है बेसिकली डोमेन इंफ्रास्ट्रक्चर में, और उसको आप कैसे कर सकते हो, आज का ये वीडियो थीम है माय डियर फ्रेंड्स। तो बेसिकली ये जो भी टाइम पॉलिसी है ये नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल पे डिपेंड करता है। तो आपका जो टाइम जोन है वो टाइम जोन वगैरह सब कुछ प्रॉपर होना चाहिए। आपके नेटवर्क में जितनी मशीन्स है वो सेम टाइम जोन पे रनिंग होनी चाहिए, और या तो ग्लोबल टाइम पे प्रॉपरली, मतलब लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर है तो आपका जो टाइमिंग है वो प्रॉपर मैटर करता है। तो यहाँ पे आप अपना टाइम जोन सेटअप कर लेंगे। सबसे पहले टाइम जोन कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तो ये मेरी एक्चुअल मशीन है जिसमें ये टाइमिंग आ रहा है 8:29 पीएम और मेरी जो वर्चुअल मशीन है उस पर भी सेम टाइम आ रहा है। मैं यहाँ पे अभी अ, कमल कुमार को ही लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मेरा टाइमिंग प्रॉपर है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे सेवन फिफ्टी नाइन हो रहा है। तो यहाँ पे आप टाइम जोन को पहले सेटअप कर लीजिए। टाइम जोन में यहाँ देख सकते हैं फिर से वही यूएस कनाडा का टाइम आ गया है। तो आप जहां जिस पर्टिकुलर रीजन से बिलोंग करते हैं आप अपना टाइमिंग जरूर डिफाइन कर लीजिए, नहीं तो इस पर्टिकुलर प्रैक्टिकल में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम फेस होने वाली है, ठीक है। तो टाइम जोन सेटअप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर टाइम सेटअप हो जाएगा। इसके बाद आप इस यूजर को लॉग आउट कर देंगे और अपने डोमेन कंट्रोलर पे चले जाएंगे। डोमेन कंट्रोलर पे बेसिकली आने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आप स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट मेन्यू के बाद आप चले जाएंगे सीधे विंडोज एडमिनिस्ट्रेटिव टूल पे। विंडोज एडमिनिस्ट्रेटिव टूल पे आप यहाँ पे सीधे आ जाएँगे, Active Directory users and computers को एक्सप्लोर कर लेंगे। आप यहाँ से भी इसे ओपन कर सकते हैं और आप चाहें तो सीधे चले जाएँ रन पे और टाइप करें D S A dot M S C और हिट कर दे, सीधे आपके सामने यूजर्स एंड कंप्यूटर्स का विजार्ड ओपन हो जाएगा। अब जिस किसी भी पर्टिकुलर यूजर के ऊपर आप टाइम रिस्ट्रिक्शंस लगाना चाहते हैं उस पर्टिकुलर यूजर को आप सेलेक्ट कर लें कर लेंगे। मेरे केस में कमल कुमार है जो लॉगिन यूजर के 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 नेम से है और इसकी मैंने प्रॉपर्टीज ओपन कर ली है और आपको भी प्रॉपर्टी ओपन करना है। यहाँ पे आप अकाउंट ऑप्शन यहाँ पे नजर आ रहा अकाउंट टैब, इस पे क्लिक करेंगे। अकाउंट टैब में यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नजर आ रहा है log on hours. Log on hours का मतलब आप उसका लॉग इन टाइम या लॉग ऑन टाइम डिफाइन कर सकते हैं कि आप कब से कब तक लॉग इन करें। सो बेसिकली मेरे केस में आप यहाँ पे लॉग ऑन आवर्स में चले जाएँगे। लॉग ऑन आवर्स में अभी मेरे पास यहाँ पे 8:31 हो रहा है, 8:31 पीएम। तो मैं यहाँ पे आप यहाँ देख सकते हैं ऑल, ऑल का मतलब यहाँ पे टाइमिंग आ रहा है। ये बेसिकली ये रात के 12 से दिन के 12, दिन के 12 से रात के 12, ये टोटल 24 आवर्स 24 घंटे कवर हो रहे हैं यहाँ पे। और ये पूरा पूरा का पूरा वीक कवर हो रहा है, ठीक है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. तो 24 इंटू सेवन का ये पूरा चार्ट आ रहा है। इस पर्टिकुलर चार्ट में आप जिस किसी भी टाइमिंग का आप शेड्यूल करना चाहें उस टाइम पे आप पॉलिसीज अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली अभी फिलहाल में मेरे केस में जो है वो एट थर्टी टू पी एम हो रहा है। तो मैं यहाँ पे, आप यहाँ ध्यान से देखें, मैं ये मेरा 8 है, ये इवनिंग का 8 है, ये मॉर्निंग का 8 है। तो इवनिंग के 8 पे आज हो गया है वेंसडे। तो यहाँ पे मैं eight, eight to twelve, eight to twelve का मैंने कॉलम सेलेक्ट कर लिया है वेडनेसडे का, और एट टू टेन का, एट टू ट्वेल्व का कॉलम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन नजर आ रहा है आपको लॉग ऑन डेनाइड। जैसे आप लॉग ऑन डेनाइड पे चेक करेंगे, ये वाला ब्लॉक्स जितने भी ये 4-5 ब्लॉक्स हैं ये सारे व्हाइट हो जाएँगे। व्हाइट का मतलब है कि लॉग ऑन डेनाइड है और ब्लू का मतलब है लॉग ऑन परमिटेड है। तो मैंने एट, एट, एट इवन नॉट से 7 से लेके 12 तक का ये टाइमिंग जो है मैंने लॉग ऑन डेनाइड वाले ऑप्शन में रख दिया है, मतलब इस समय यूजर लॉग इन नहीं कर सकता है। तो इस तरीके से आप अपना टाइम सिलेक्शन ले लेंगे, जिस किसी भी पर्टिकुलर यूजर को जिस टाइम पे आप लॉगिन कराना चाहते हैं या नहीं कराना चाहते उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे पूरा अपना टाइम सिलेक्शन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लॉग ऑन डेनाइड या लॉग ऑन परमिटेड जो भी आपको करना है, परमिटेड का मतलब लॉग इन कर सकता है Log on denied means उस समय के लिए टाइम रिस्ट्रिक्शंस लग जाएगा, ठीक है? आप यहाँ पे ओके प्रेस करेंगे, अप्लाई प्रेस करेंगे एंड then okay. अब हम चलते हैं अपने यूजर को लॉगिन करने की कोशिश करते हैं। वही यूजर जो हमारा अभी तक लॉगिन कर रहा था, अब देखते हैं क्या प्रॉब्लम आती है। तो जैसे मैंने लॉगिन करने की कोशिश की तो हमें एक एरर एरर मिल रही है, your account has time restrictions that prevent you from signing in at this time, please try again later. मतलब इस टाइम आपके ऊपर पॉलिसी लगी हुई है, आप इस समय लॉगिन नहीं कर सकते हैं। तो ये है टाइम रिस्ट्रिक्शन। इस तरीके से आप अपने किसी भी पर्टिकुलर यूजर के ऊपर टाइम रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं। अब चल रहे टाइम रिस्ट्रिक्शंस को हटाने की कोशिश करेंगे तो वापस आप same D S A dot M S C means Active Directory users and computers option पे चले जाएंगे, अपने यूजर की प्रॉपर्टीज पे चले जाएंगे, अकाउंट ऑप्शन पे चले जाएंगे, लॉग ऑन आवर्स पे चले जाएंगे। यहाँ पे जो आपने टाइमिंग सेलेक्ट किया था उसको सेलेक्ट करके लॉग ऑन परमिटेड पे चेक कर देंगे। लॉग ऑन परमिटेड का मतलब आपने उसको परमिशन दे दिया है, अब यूजर आपका लॉग इन कर सकता है। तो ट्राई करते हैं वर्चुअल मशीन पे हमारा यूजर लॉग इन कर रहा है नहीं कर रहा है, तो आपका यूजर सक्सेसफुली लॉग इन कर रहा है। ये तो टाइम पॉलिसी हो गया my dear friends. Log out कर देंगे, यूजर को लॉग आउट करके पुनः आप साइनिंग विजार्ड पे आ जाएंगे। तो अब ये तो था time restrictions. Particular specific IP के बिहाफ पे कंप्यूटर रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए जा सकते हैं। मतलब यदि आप यूजर को किसी पर्टिकुलर कंप्यूटर पे, किसी पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ कंप्यूटर पे या इंडिविजुअल सिंगल कंप्यूटर पे आप चाहते हैं कि उस पर्टिकुलर कंप्यूटर पे यूजर लॉगिन ना कर सके, तो वो भी आप डिफाइन कर सकते हैं। वो कैसे डिफाइन होगा, आप यूजर की प्रॉपर्टीज पे चले जाएंगे, प्रॉपर्टीज पे जाने के बाद अकाउंट टैब पे चले जाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है log on to. Log on to का मतलब है कि आप किस पर्टिकुलर कंप्यूटर को अलाउ कर रहे हैं इस यूजर को लॉगिन कराने के लिए। जिस किसी भी पर्टिकुलर यूजर को आप, कंप्यूटर को आप चाहते हैं कि उस पर यूजर ना लॉगिन कर सके, तो उसका आपको यहाँ पे आईपी एड्रेस फिल करना पड़ेगा। तो ये मेरा डोमेन कंट्रोलर है। डोमेन कंट्रोलर पे मैं आपको वेरीफाई करा दूं, मेरा जो आईपी है वो आईपी कॉन्फ़िग से आप चेक कर सकते हैं। मेरा जो इस समय आईपी चल रहा है that is ten dot zero dot zero dot one. Same case में आप चले जाएंगे अपने डोमेन कंट्रोलर पे, सॉरी क्लाइंट मशीन पे। क्लाइंट मशीन पे भी आप जाके वेरीफाई करें कि आपका आईपी क्या है। तो आप यहाँ सीधे सीएमडी ओपन करेंगे और यहाँ आईपी कॉन्फ़िग की कमांड चलाएंगे। आपका आईपी है ten dot zero dot zero dot two जो इस वर्चुअल मशीन पे रनिंग है। मैं इस पर्टिकुलर आईपी एड्रेस को यूज करते हुए के के यूजर को बेसिकली डिनाई करूंगा कि इस आईपी वाले मशीन पे वो यूजर लॉगिन ना कर सके। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली आप उसी सेम ऑप्शन पर आ जाएंगे। ऑल कंप्यूटर्स का मतलब सारे कंप्यूटर पे लॉगिन कर सके। द फॉलोइंग कंप्यूटर्स का मतलब जिस जिस कंप्यूटर पे आप चाह रहे हो वो लॉगिन ना कर सके या लॉगिन करे, उस तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ चाह रहा हूं कि ये ये यूजर 10.0.0.2 पे लॉगिन ना कर सके। तो मैंने यहाँ पे आईपी फिल कर दिया, ओके कर दिया, अप्लाई कर दिया, ओके कर दिया। तो ये मैंने अभी एक रिस्ट्रिक्शंस लगाई है कि ये जो के के नाम का यूजर है वो यूजर अन्य किसी मशीन पे, जिस मशीन का आईपी एड्रेस 10.0.0.2 है, उस पे लॉगिन ना कर सके। तो एक बार हम लॉग ऑफ करते हैं, लॉग ऑफ करके ट्राई करते हैं कि ये लॉगिन कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो जैसे मैंने आईपी लिख के, सॉरी, पासवर्ड लिख के हिट किया, आपको फिर से एक एरर देखने को मिल रही है, your account is configured to prevent you from using this PC. मतलब आप इस कंप्यूटर को यूज नहीं कर सकते क्योंकि इस पर्टिकुलर यूजर पे इस पर्टिकुलर कंप्यूटर के आईपी के बिहाफ पे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया गया है कि ये आईपी मींस 10.0.0.2 जिस किसी भी कंप्यूटर पे चल रहा होगा, ये मिस्टर यूजर उस पर लॉगिन नहीं कर सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है माय डियर फ्रेंड्स। यदि आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड पे काम कर रहे हैं, कंपनी में आप पूरे कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर को मैनेज कर रहे हैं, तो ये तमाम तरीके की पॉलिसीज आपको आनी कंपलसरी है। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी पर्टिकुलर यूजर के ऊपर टाइम रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं या आईपी के बिहाफ पे किसी भी पर्टिकुलर कंप्यूटर पे रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं कि वो यूजर किस कंप्यूटर पर लॉगिन करे या किस कंप्यूटर पर लॉगिन ना कर सके। जैसे ही मैं ये आईपी यहां से रिमूव करूंगा, यूजर फिर से फ्री हो गया है, वो हर एक कंप्यूटर पर लॉगिन कर सकता है। तो मैं अपनी वर्चुअल मशीन पे चल के आपको वेरीफाई करा दूंगा, जो अभी तक एरर आ रही थी वो एरर रिजॉल्व हो चुकी है, मीन्स हमारा यूजर लॉगिन कर पा रहा है। तो इस तरीके से माय डियर फ्रेंड्स आप अपने किसी भी पर्टिकुलर विंडोज इंफ्रास्ट्रक्चर में, आप डोमेन इन्वायरमेंट में किसी भी पर्टिकुलर यूजर्स के ऊपर टाइम रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं या किसी भी पर्टिकुलर यूजर्स के ऊपर पर्टिकुलर स्पेसिफिक कंप्यूटर रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं on behalf of IP address कि वो पर्टिकुलर यूजर किस कंप्यूटर पे लॉगिन करे या ना करे। आई होप सो आपका सारा कंसेप्ट विजुलाइज हुआ होगा। आप अपने अकॉर्डिंग इसको हैंड्स ऑन करें, प्रैक्टिस करें और इसी तरीके से बहुत सारे नॉलेजेबल वीडियोस आती रहेंगे माय डियर फ्रेंड्स आप सबके लिए। पूरा का पूरा ये एमसीएसए का सिलेबस पैटर्न कवर हो रहा है सर्वर टू के नाइनटीन और Server 2K22 पे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को देखें, आप, आ, साथ के साथ आप कमेंट्स भी करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही तो लाइक्स भी कर सकते हैं और फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कर सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe this channel and press the bell icon for the future notification. So my dear friends, आज के लिए अभी के लिए इतना ही काफी है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट एडवांस प्रैक्टिकल के साथ। तब तक के लिए thank you very much and have a great day my dear friends.